परमादर्णिये प्रधान मंत्री महोदे आदर्णिये मंत्री महोदे गण आदर्णिये राज्य मंत्री महोदे गण परेटन वा संस्कृति छेत्र से संबंदित सभी मान्यवर देवियो तथा सज्जनू बजट 2030-2024 के परिपेक्ष में परेटन मंत्राले तथा संस्कृती मंत्राले द्वारा संयुक्त रूप से आज एक पोस्ट बजट वेबिनार का योजन किया जा रहा है और इस दोरान संबंदित मंत्रालें के प्रतिनिधी, राज्य सरकारों और परेटन छेतर के हितकार को द्वारा विबिन बिंदूओं पर विचार विवर्ष किया जाएगा ताकि इस बजट को कार्यानवित करने हितू एक ठोस कार योजना का निर्धार्न किया जा सके इस अफसर पर मैं परेटन मंत्राले तथा संस्कृती मंत्राले की ओर से प्रमादर्निय प्रधान मंत्री जी का स्वागत करता हूँ महोदे आपसे अनुरोध है कि अपने उद्वोधन द्वारा हम सभी का मार दर्शन करने की क्रिपा करें नमस्कार इस वेबिनार में उपर आपस्तित सभी महानुभाओं का स्वागत है आज का नया भारत नए वर्क कल्चर के साथ आगे बढ़ रहा है इस बार भी बजेट की खुब भावाई हुई है देश के लोगों ने इसे बहुत पॉजिटिव तरीके से लिया है अगर पुराना वर्क कल्चर होता तो इस तरह के बजेट वेबिनार्स के बारे में कोई सोचता ही नहीं लेकिन आज हमारी सरकार बजेट के पहले भी और बजेट के बाद भी हर स्टेक होल्डर के साथ विस्तार से चर्चा करती है उनको साथ लेकर के चलने का प्रयास करती है बजेट का मैक्सिमम आउटकम कैसे आए बजेट का इंप्लिमेंटेशन तय समय सीमा के भीतर कैसे हो जो लक्स बजेट में तय किये गए हैं उन्हें प्राप्त करने में ये वेबिनार एक कैटलिस्ट की धरक काम करता है आप भी जानते हैं कि मुझे कि जब किसी नितिकत निरने से सभी स्टेक होल्डर्स जुड़ते हैं तो रिजल्ड भी मन चहां आता है समय सीमा के भीतर आता है हमने देखा है कि भीते कुछ देनों में जो वेबिनार हुए उसमें हजारों लोग हमारे साथ जुड़े दीन भर सब लोग मिल करके बहुत ही गहन मंतर करते रहे और मैं कह सकता हूँ कि बहुत ही महत्वपन सुजावाए और आगे के लिए जो बजेट है उसी पर ध्यान केंदरित के हैं और उसी मैंसे कैसे आगे बढ़ा जाए बहुत उतम सुजावाए अब आज हम देश के टू बैजेट वेबिनार कर रहे हैं जाथियों भारत में हमें टूरिजम सेक्टर को नई उंचाई देने के लिए आउट आप दे बॉक्स सोचना होगा और लॉंग टम प्लानिंग करके चलना होगा जब भी कोई टूरिस्ट डेस्टिनेशन को विक्सित करने की बात आती है तो कुछ बाते बहुत महत्वपड होती है जैसे उस थान का पोटेंशल क्या है कि अपना सकते हैं इन सारे समालों का जवाब आपको भविश्य का रोड मैप बनाने में बहुत मदद करेगा अब जैसे हमारे देश में टूरिजम का पोटेंशल बहुत ज़्यादा है Coastal Tourism, Beach Tourism, Mangrove Tourism, Himalayan Tourism, Adventure Tourism, Wildlife Tourism, Ecotourism, Heritage Tourism, Spiritual Tourism, Wedding Destination, Conferences के द्वारा टूरिजम, Sports के द्वारा टूरिजम, ऐसे अनेक खेत्र है अब देखे रामायन सरकीट, बुद्ध सरकीट, कृष्णा सरकीट, नौर्थी सरकीट, गांधी सरकीट सब हमारे महान गुरुपरम परा हुई, उनके सारे तिर्षी खेत्र, पुरा पंजाब भरा पड़ा है हमें इन सभी को ध्यान में रखते हुए, मिलकर के काम करना ही है इस वरस के बजेट में देश में competitive spirit से, challenge route से, देश के कुछ tourist destination को development के लिए सिले करने के बाद कही गई है इस चैलेंज हर stakeholder को साथ मिलकर प्रयास करने के लिए प्रेदित करेगा बजेट में tourist destination इसके holistic development पर भी focus किया गया है इसके लिए अलग-अलग stakeholders को हम कैसे engage कर सकते हैं इस पर विस्तार से चर्चा होनी चाहिए साथियों, जब हम tourism की बात करते हैं तो कुछ लोगों को लगता है कि फैंशिशा शब्दा है समाथ के high income group से और उनी लोगों को represent करता है लेकिन भारत के संदर्ब में देखें तो tourism का धायरा बहुत बड़ा है, बहुत पुराना है सद्यों से हमारे यहां यात्राइ होती रही है यह हमारे सांस्कृतिक, सामाजिक जीवन का हिस्सा रहा है और वो भी जब संसाधन नहीं थे यातायात की व्यवस्ता ही नहीं थी भात कठिना ही होती थी तब भी कष्ट उठा कर लोग यात्राओं पर निकल पड़ते थे चारधाम यात्रा हो द्वादस जोतिलिंग की यात्रा हो इक्यावन शक्तिपीट की यात्रा हो ऐसी कितनी ही यात्राए है हमारे आस्था के स्थलों को जोडती थी हमारे यहां होने वाली यात्राओं ने देश की एक्ता को मजबूत करने का भी काम किया है कि देश के कितने ही बड़े-बड़े शहरों की पूरी अर्थ विवस्ताः उस पूरे जिले की पूरी अर्थ विवस्ता यहात्राओं पर ही निर्वर थी यह इात्राओं की इस पुरातन परंपरा के बावजूद डुरभागी रहा कि इन स्थानों पर समय के अनुकुल सुविधाय बढ़ाने पर ध्यान नहीं दिया गया पहले सेंकड़ों वर्षों की गुलामी और फिर आज़ादी के बाद के दस्वकों में इन स्थानों की राजनितिक उपेक्षा ने देश का बहुत नुक्षान किया अब आज का भारत स्थिती को बदल रहा है जब यात्री के लिए सुविधाय बढ़ती है तो कैसे यात्रियों में आकर्शन बढ़ता है उनकी संख्या में भारी बुरुद्धी होती है और ये भी हम देश में देख रहे हैं जब बारणसी में काशी विश्वना धाम का पुनर निर्मा नहीं हुआ था तो उस समय साल में सब्तर अस्षी लाग के आस्पासी लोग मंदिर के दर्शन के लिए आते थी काशी विश्वनाद धाम का पुनर निर्मान होने के बाद पिछले साल बारणसी जाने वाले लोगों की संख्या साथ करोड को पार कर गई है इसी तरह जब केदार घाटी में पुनर निर्मान का काम नहीं हुआ था तो वहां भी सालाच चार-पांच लाख लोगी दर्शन के लिए आते थे लेकिन पिछले साल पंद्रा लाख से जादा सध्धालू बाबा केदार के दर्शन के लिए गए अगर मेरा गुजरात का पुराना अनुभव है वहां का भी अनुभव आपसे शेयर करता हूँ गुजरात में पावाघड करके एक तिर्सक्षत रहें बड़ोदा के पास जब वहां का पुर्ण निर्मान नहीं भुआ था पुरानी हालत थी तो मुश्किल से दो हजार पाँचे जार तीनाजार इतनी संख्या में लोग आते थे लेकिन वहां जिर्णोद्दार हुआ कुछ इंफ्रस्रक्टर बना सुविधाय बनी तो उस पावाघड मंदिर के पुनन निर्मान के बाद नव निर्मान के बाद करीब करीब 80,000 लोग वहां अवसतन आ पड़ा तूरिज्यम को बढ़ाने के लिए उसके सराउंडिंग जो चीजे होती वो भी आप बढ़ने लग गई है और ज्यादा संख्या में लोगों के आने का अर्थ है कि स्थानियस तरपर कि कमाई के ज्यादा आउसर रोजगार स्वरोजगार के ज्यादा मोगे अब देखिए दुनिया की सबसे उंची प्रतिमा स्टेची अफिनिटी का भी उधान देगा यह प्रतिमा बनने के बाद एक साल के वितरी 27 लाख लोग उसे देखने के लिए पहुँचे यह दिखाता है कि भारत के विविन स्थलों में अगर सिविल एपेनिटी बढ़ाई जाए वहाँ डिजिटल कनेक्टिविटी अच्छी हो होटेल हॉस्पिटल अच्छे हो गंदगी का नामों निशान ना हो बहत्रीन इंफ्रस्रक्टर हो तो भारत के टुरिजम सेक्टर में कई गुना वृद्धी हो सकती है के शाथियों मुझे आपसे बात करते हुए एम डबाश शहर में कांकर्या तराग है कि उसका अधिया लेख प्रोजेक्र की विशह में भी कुछ करने का मन करता है है अब यह कांकर्या लेख प्रोजेक्ट शुरूर होने से पहले वहां आम तौर पर लोग जाते नहीं थे व हमें वहां नो सिर्फ लेक का रीडेवलप्मेंट किया बल्कि फूड स्टोर्स में काम करने वालों को स्किल डेवलप्मेंट भी किया आधुनी गिन्पा सकते हैं साथ हमने वहां स्वच्छता पर भी बहुत जोड दिया अब कल्पना कर सकते हैं कि आज वहां एंट्री फी होने के बावजूद भी आउस्ट अन प्रति दिन दस जार लोग मुलाकात करते हैं ऐसे ही तरीकों से हर टूरिश्ट डेस्टिनेशन अपना एक रेवेन्यू मॉडल भी विक्सित कर सकता है साथियों यह वो समय हैं जब हमारे गाउं भी टूरिजम का केंद्र बन रहे हैं बहतर होते इंफ्रास्ट्रक्चर के कारण हमारे दूर सुदूर के गाउं अब टूरिजम के मैप पर आ रहे हैं केंद्र सरकार ने बॉर्डर किनारे पर बसे जो गाउं है वहाँ वाइब्रेंट बॉर्डर विलेज योजना शुरू किया है ऐसे में होमस्टे चोटे होटल चोटे रिस्टरंड हो ऐसे अनेक बिजनेस के लिए लोगों को जादा से जादा सपोर्ट करने का काम हम सब को मिल करके करना है जात्यों आज एक बात में भारत आ रहे हैं फोरेंट टूरिस के संदर में भी बताऊगा आज जिस तरह दुनिया में भारत के पति आकर्शन बढ़ रहा है भारत आने वाले विदेशी टूरिस्टों की संख्या भी बढ़ रही है पिछले साल जनवरी में सरिफ दो लाग विदेशी टूरिस्टों की आई थे जबकि इस साल जनवरी में आठ लाग से ज्यादा विदेशी टूरिस्ट भारत आ रहे हैं हमें उने भी प्रोफाइल करके अपना target ग्रूप तय करना होगा विदेश्ट में रहने वाले वो लोग जिन में जयाता से ज़्यादा खर्च करने की खम्ता होती है हमें उन्हें जादा से जादा संख्या में भारत लाने के लिए विशेश रहननीती बनाने के आवशक्ता है ऐसे टूरिस्ट बले कम दिन भारत में रहेंगे लेकिन जादा राशी खर्च करके जाएंगे आज जो विदेशी टूरिज भारत आते हैं वो आउसवतन सत्रासो डॉलर खर्च करते हैं जबकि अमेरिका में इंट्रनेशनल ट्राविलर आउसवतन पचीसो डॉलर और अस्ट्रेलिया में करीब पांच हजार डॉलर्स खर्च करते हैं भारत में भी हाइस स्पेंड टूरिस्ट को आफर करने के लिए बहुत कुछ है हर राज को इस सोच के साथ भी अपनी टूरिजम पॉलिसिक में बड़लाव करने की जरुवत है अब जैसे मैं आपको एक और उधाद हूँ का सामान्य तोर पर कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा क महिनों महिनों किसी देश में डेरा डाले रहते हैं भारत में इतने भांती-भांती प्रकार के पक्षी है हमें ऐसे पोटेंशल टूरिस्ट को भी टार्गेट करके अपनी नीतियां बनानी होगी साथियों इन सब प्रहासों के बीश आपको टूरिजम सेक्टर की एक बेसिक चुनावती पर भी काम करना है यह हमारे हां प्रोफेशनल टूरिस्ट गाइड की कम्मी गाइड के लिए स्थानिय कॉलेजों में सर्टिफिकेट कोर्स हो कॉम्पिटिशन हो बहुत अच्छे नवजवान इस प्रोफेशन में आगे आने के लिए महनत करेंगे और हमें शामदार अनेक भाषा बोलने वाले अच्छे टूरिस्ट गाइड मिलेगे उसी प्रकार से अवेलेबल हैं टेकनोलोजी का उप्योग करके भी कर सकते हैं कि किसी एक विशेश टूरिस डेस्ट में जो गाइड काम कर रहे हैं उनकी एक स्पैसिफिक डेश या वर्दी भी होनी चाहिए इससे लोगों को पहली नजर में पता चला जाएगा यह सामने वाला जो बेकती है वो टूरिस्ट गाइड है और वो हमारी इस काम में मदद करेगा हमें यह याद रखना होगा कि जब कोई भी टूरिस किसी स्थान पर पहुंता है तो उसके इन मन में सवालों का भंडार भरा होता है वो अनेख सवालों के तत्काल समाधान चाहता है ऐसे में गाइड उन सभी सवालों के जबाब खोजने में उनकी मदद कर सकता है साथियों मुझे भी स्वास है इस वेबिनार के दौरान आप टूरिजम से जुड़े हर पहलू पर गंभीरता से विचार करेंगे आप बहतर सॉलूशन के साथ सामने आएंगे और मैं एक और बात कहना चाहता हूँ जैसे टूरिजम के लिए हम हमाली जे हर राज यह एक या दो बहुत ही अच्छे टूरिज डेस्टेशन पर जोड लगाता है कर तो एक शुरुवात कैसे कर सकते हैं हम ताय करें थाए कि स्कूल से बच्चे जो टूरिजिक के prawn निकलते हैं हर स्कूल करो डीषी या था आध कर दो करते ही हैं यहां जो लोग हैं उनको लगेगा इतनी बड़ी संख्या में लोग आ रहे हैं चलो यह विवस्था कड़ी करो यह दुकान खड़ी करो पानी की ववस्था करो अपने आप शुरू हो जाएगा अगर मान लीजे हमारे सभी राज्य ताय करें कि नौर्थ इसके अस् हम हर वर्ष आठ उनिवर्षिटी हर राज्य में ताय करें और हर उनिवर्षिटी नौर्थ इसके एक राज्य में पात दिन साथ दिन टूर करेगी दूसरी उनिवर्षिटी दूसरे राज्य में टूर करेगी तीसरी जर्षिटी तूर आप देखे आपके राज्य में आठ इन्यूबर्सिटी ऐसी होगी जहां कि हमारी युगकों को नौर्थ इसके आठ राज्यों का पूरा अतापता होगा उसी प्रकार थे आजकल वेडिंग डेस्टिजेशन बहुत बड़ा विदिनस हुआ है बहुत बड़ा टूरिस्ट डेस्टिजेशन बना है विदेशे तो ल देश में वातान बनाना चाहिए कि गुजरात के लोगों को लगना चाहिए कि दो हजार चोबीस में हमारे यहां से साधियों के लिए वेडिंग डेस्टिनेशन होगा तो तमिल नाडू में होगा और तमिल पद्दधी से हम साधी करवाएंगे घर में दो बच्चे हैं तो क कल्ब मार कर सकते हैं रिखे से अंधर डिषन ऐटना बड़ा कारोबार की समभावना है हमारे देश का डौप क्लास के लोग वीदेश जाते होंगे लेकिन मिलल क्लास अप्रमिल क्लास के लोग आज कल वेडिंग डेस्टिनेशन पे जाते हैं और उस में भी जम नयापन होता तो उनकी जिन्दगी में यादगार हो जाता है हमने इस दिशा को अभी तक उप्योग नहीं कर रहे हैं कुछ इने गुने स्थान अपने तरीके से करते हैं उसी प्रकार से कंफर्निशीश दुनिया अके लोग कंफर्न्स के लिए आते हैं हम ऐसा इंफ्रेस्ट्र Sultan तयार करें पबट裡面 मान्टर तक रएं जमीन की कोछ ऐसी व्युक्त है करें तो अभी प्रकार सेक लिए लोग किले लोग आएंगे हम्टी थीडिया में भी रूक हैंगे hospitality industry भी भड़ेगी याने एक पूरा ecosystem डेवलोफ हो जाएगा उसी प्रकारते sports tourism भी बहुत ख्षेत्रा है हम invite करें अब देखें अभी कतर में फुटबॉल मैच हुआ पुरे धुरियां का कतर की एकोनोमी में बहुत बड़ा प्रभाव हुआ उसका दुनिया वर के लोग आए लंखो लोग आए हम छोटे से शुरू करें बहुत बड़ा हो सकता है हमें इन तरीकों को डूनना होकर उसके लिए फिर infrastructure शुरू में लोग आए ना आए हम अपने स्कूल के बच्चों कॉलेज के बच्चों हमारे सरकार की मीटिंगों के लिए वहाँ जाना अगर हम अपने एक destination को महत्वत देना शुरू करेंगे तो अपने आप और लोग भी आना शुरू करेंगे और फिर वहां की आता हूं कि भारत में कम से कम पचास टैस्ट पर पासासा अगरंप मरने के दुनिया के हर कौन में पता हो George घापए ँजाना ही चाहिए हर राजय को गर्व होना चाहिए कि दुनीय के इतने देश के लोग मेरे हाँ आते है दुनिया के इतने देशि Lumet हम टार्गेट करेंगे हम वहां की MBC को लिटरेचर भेंजेंगे हम वहां की MBC को हम सब कहेंगे कि देखिए आप टूरिस्ट को लिए मदद चाहते हैं हम यह मदद करते हैं हमें पूरी व्यवसा हमारे जो टूर आपरेटर्स हैं उनसे भी मेरा आगर है कि आपको नए से सोचना होगा हमें हमारी एप हमारे डिजिटल कनेक्टिविटी इन सब को बहुत आधूनिक बनाना हो होगा और हमारा कोई टूरिस्ट डेस्ट डेस्ट अना ऐसा नहीं होना चाहिए जिसकी एप यूएन की सभी लेंग्वेजिज में ना हो और भारत की सभी लेंग्वेजिज में ना हो अगर मैं सिरफ अंग्रीजी और हिंदी में हमारी वेब साइट बना देंगे तो संभव होने हो इतना ही नहीं हमारे टूरिज्ट डेस्टिनेशन पर साइने जी सभी भाषाओं की होने चाहिए अगर तमील का कोई सामाइने परिवार आया है बस लेकर करके चला है और वहां पर उसको तमील में अगर साइने जी मिल जाते हैं तो बढ़ी आसानी से पहुंच जाता है छोटी छोटी चीज़े हैं जी हमने एक बार अगर इसके माहत्माइ को समझेगे तो हम अवश्य रुप से टूरिज्टम को वैज्ञानिक तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं मैं आपसे आशा करता हूं कि आज के इस वेबिनार में बहुत विस्तार से चाहज़े करें और रोजगार के बहुत सारे आउसर जैसे एग्रिकल्चर में हैं जैसे रियल ए excited development और इंफ्रासेक्र में हैं टेक्स्टैल में हैं उतनी ही तांकट तूरिजम के अंदर रोजगार मैं आपको निमंत्रन देता हूं और आपको इस आज के वेबिनार के लिए बहुत सुब कामनाई देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद